अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो टू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकोन पर क्लिक करना ना भूले इस वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेर अवश्य करें डक्टर मीनाक्षी जी कृपया आजाएं और मंच पर अपनी रचना प्रसुत करें हर देख स्वागत है आपका मैं बाबु जी को कुछ चार बंगतियां समर्पित करना चाहूंगी जिसने पहला दीब जलाकर अंधियारे को ललका रहे जिसने पहला दीब जलाकर अंधियारे को ललका रहे उजियारे के उस मानव को सादर नमन हमारा है जिसने पहला बाग बनाकर प्रक्तिका रूप समारा है निरजन बनके उस अतीद को सादर नमन हमारा है निरजन बनके उस अतीद को सादर नमन हमारा है जिसने पहला हाद बढ़ा कर सबको दिया सहारा है, मजदारों के उसमा जी को साधर नमन हमारा है. अब कुछ फंक्तियां पेश करते हूं, पढ़ते हूं, इस तरह से जब्द अपना आजमाते जाईए, मुश्किलों के दौर में भी मुश्कुराते जाईए, इस तरह से जब्द अपना आजमाते जाईए, जब मिले एक दर्द शेरों में उसे फिर ढाल कर, जब मिले एक दर्द शेरों में उसे फिर ढाल कर, जिन्दगी के साज पर बस गुन गुनाते जाईए, जा रहे हो बजम से उठकर बिना कुछ भी कहे, जा रहे हो बजम से उठकर बिना कुछ भी कहे, जो छुपा है दिल में वो हमको बताते जाईए, इस तरह से जब्द अपना आजबाते जाईए, रह गया अंदर, तो फिर जला देगा तुझे, है ये बहतर अश्क को अकसर बहते जाईए, इस तरह से जब्द अपना आजबाते जाईए, यू करो कोशिश के मिट जाएं सभी तनहाईए, हर गली हर मोड पर महफिल सजाते जाईए, और अंदिम पंक्तियां, क्या पता, क्या पता कब जाए पहुँचे हुस्न की छट पर, कहीं, क्या कशां इश्के पतं को उड़ाते जाईए, इस तरह से जब्द अपना आजबाते जाईए, मुश्किलों के दोर में भी मुस्कुराते जाईए, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो टू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकोन पर क्लिक करना ना भूलें इस वीडियो को लाइक कमेंट्स और शेर अवश्य करें